बाल और तुचा दोनों के लिए नारियल पानी बेहत फायदिमन माना जाता है गर्मियों में लोग इसका खूब सेवन भी करते हैं इसे पीने के अलावा लोग इसका इस्तमाल तुचा और बालों पर भी करते हैं बेदाग तवचा और सिल्की बालों के लिए ये हैं बेहत प्रभावी तरीके से काम करता है हालाकि सिर्फ नारियल पानी ही नहीं बलकि इसकी मलाई भी खुबसूरती बढ़ाने का काम करती है अक्सर जब हम नारियल खरीकते हैं तो दुकानदार से पानी के साथ साथ मलाई की भी खुआईश करते हैं तब जाकर वो ऐसा नारियल देते हैं जिसमें दोनों चीज़े मौश्यूद होती है फाइबर से भरबू ये इंग्रीडियन पेज से जुड़ी गडबडियों को ठीक करने में मदद करता है इसके अलावा ये तवचा के लिए भी काफी उपयोगी है बेदाग और निखरी तवचा के लिए इसका इसमाल कई तरीके से किया जा सकता है खास बात ये है कि नारियल की मलाई हर स्किन टाइप के लोगों के लिए बेस्ट आप्शन हो सकती है अगर आप इस गर्मी, हेल्दी और ग्लोइंग स्किन चाहते हैं तो इसे अपने स्किन केर रुटीन में ज़रूर शामिल कर ले नारियल की मलाई के फाइदे नारियल पानी और मलाई स्किन को अंदर से ही नहीं, बाहर से भी हाइडरेट रखते हैं इसमें विटामिन A, C, प्रोटीन, कैशियम, पुटाशियम और सोडियम जैसे तक मौझूद होते हैं जब आप कुछ हफते इसका स्किन केर के लिए करेंगी तो फर्क आपको अपने आप नजर आ जाएगा नारियल की मलाई से करें फेस मसाज सुबह सुबह या फिर रात में सोनी से पहले नारियल की मलाई से मसाज करें इसके लिए मलाई को मिक्सर में डाल कर पीस लें और फिर उसे चहरे की मसाज करें मसाज करने के बाद 10 मिन के लिए ऐसे ही छोड़ दें और फिर गुनगुने पानी से चहरे को धोलें अगर यही काम आप सुबे कर रही हैं तो मलाई को पीसने के बाद फ्रिज में थोड़ी देर के लिए उसे रख दें फिर इसे चहरे पर अप्लाई करें इससे पफिनेस की समस्या दूर होगी और चहरा भी काफी रिफ्रेश नजर आएगा और ऑप्लाई को पतला करने के लिए थोड़ा गुलाब जल मिक्स कर सकते हैं अब इसे अपने फेस पर लगाएं और फिर 20 मिनट के लिए छोड़ दें 20 मिनट बाद एक सौफ टॉवल लें और उसे पानी में भिगो दें अब टौवल की मदद से रब करते हुए उसे क्लीन कर दें एक या दो बार के बार आपको क्लियर स्किन देखने को मिलेगी संटैन की समस्या होगी दू नादिल की मलाई से आप आईस क्यूब ट्यार कर सकते हैं सबसे पहले मलाई को अच्छी तरह पीट लें और उसमें कैरेट सीट एसेंशियल ओयल की एक बुन मिक्स कर लें अगर मात्रा जादा है तो दो बुन एसेंशियल ओयल मिलाए अब इसे आईस क्यूब वाली ट्रे में रखकर फ्रिज में रख दे जब ये त्यार हो जाए तो इससे चहरे की मसाज करें 5-6 मिनिट बाद इसे ऐसे ही छोड़ दे और फिर 10 मिनिट बाद चाहरा साफ कर लें बॉडी स्क्रब की तरह करें इस्तिमाल नादिल की मलाई और ओज को मिक्स कर आप बॉडी स्क्रब तियार कर सकते हैं नहाने से पहले इसे बॉडी को स्क्रब करें सबसे पहले इन दोनों इंग्रीडियन्स को मिक्स कर मिक्षरण बना दे और फिर उसे बॉडी की मसाज कर ले पाच मिर्द दर ऐसा करने के बाद नहाले इसके इस्तमाल से हाथ और पैरों की टैनिंग हट जाएगी आप चाही तो इसका इस्तमाल रोजाना कर पकते हैं नारिल की मलाई का उप्योग और इसके क्या फाइदे हैं इस वीडियो में हमने आपको बताया और अगर आप इन बातों का ध्यान रखते हैं तो आपको भी फाइदा मिलेगा चलिए आपसे फिर मुलकाद होगी किसी नए कॉंसेप्ट के साथ